ऑस्ट्रेलिया दुनिया में देसी चना के निर्यात में पहले नंबर पर तथा मसूर के निर्यात में कनाडा के बाद दूसरे स्थान पर रहता है। वहां मुख्यतः निर्यात उद्देश्य के लिए इन दोनों दलहनों का उत्पादन किया जाता है, क्योंकि इसकी घरेलू खपत काफ़ी कम होती है। सरकारी संस्था ऑस्ट्रेलियाई सांख्यिकी ब्यूरो ABS के आंकड़ों के अनुसार नवंबर 2023 के दौरान ऑस्ट्रेलिया से 38.138 टन चना एवं 1,23,222 टन मसूर का निर्यात हुआ। अक्टूबर में 80,426 टन चना का निर्यात हुआ था, जो नवंबर में 53% घट गया। नवंबर में संयुक्त अरब अमीरात, बांग्लादेश तथा नेपाल ऑस्ट्रेलियाई चना के तीन सबसे प्रमुख खरीदार रहे। जहां तक मसूर का सवाल है तो अक्टूबर के मुकाबले नवंबर में इसका निर्यात 26% बढ़ा और भारत इसका सबसे प्रमुख खरीदार रहा। नवंबर में इसका निर्यात 26% बढ़ा और भारत इसका सबसे प्रमुख खरीदार रहा। नवंबर में भारत को 1,02,569 टन या 83% मसूर का निर्यात किया गया। इसके अलावा श्रीलंका एवं पाकिस्तान को भी इसका निर्यात किया गया। ब्यूरो के अनुसार सितंबर से नवंबर 2023 के 3 महीनों में ऑस्ट्रेलिया से कुल 1.74 लाख टन चना का निर्यात हुआ, जिसमें से पाकिस्तान को 78,238 टन, नेपाल को 20,249 टन, बांग्लादेश को 16,417 टन तथा संयुक्त अरब अमीरात UAE को 41,521 टन का शिपमेंट किया गया। इसके अलावा अमेरिका, ब्रिटेन, थाईलैंड, श्रीलंका, भारत तथा कनाडा ऐसे देश रहे जहां 1000 टन से ज्यादा चना भेजा गया। भारत में ऑस्ट्रेलिया से सितंबर में 551 टन, अक्टूबर में 1031 टन तथा नवंबर में 1280 टन के साथ पूर्वी तिमाही में कुल 2862 टन चना का आयात किया गया। इसी तरह ऑस्ट्रेलिया से सितंबर नवंबर 2023 की तिमाही के दौरान कुल 3,99,584 टन मसूर का निर्यात हुआ, जिसमें सितंबर में 1,78,521 टन, अक्टूबर में 97,841 टन तथा नवंबर 1,23,222 टन का शिपमेंट शामिल रहा। इस तिमाही के दौरान भारत में ऑस्ट्रेलिया से कुल 2,10,832 टन मसूर का आयात हुआ। इसके तहत सितंबर में 48,968 टन, अक्टूबर में 59,296 टन तथा नवंबर 2023 में 1,02,569 टन मसूर का आयात शामिल था। इसके अलावा समीक्षाधीन तिमाही के दौरान ऑस्ट्रेलिया से बांग्लादेश को 25,452 टन, मिस्र को 31,794 टन, नेपाल को 16,168 टन, पाकिस्तान को 21,248 टन, श्रीलंका को 31,645 टन तथा संयुक्त अरब अमीरात UAE को 58,662 टन मसूर का निर्यात हुआ, जबकि शेष निर्यात अन्य देशों को किया गया। Bureau report, Market Times TV।